अकेलेपन और तन्हाई की भावना से बाहर आए और परिवार के साथ कुछ पल बिताए। आपके माता पिता आपकी फिजूल खर्ची को देखकर आज चिंतित हो सकते हैं और इसलिए आपको उनके गुस्से का शिकार भी होना पड़ सकता है। आप महसूस करेंगे कि आपके दोस्त सहयोगी स्वभाव के हैं, लेकिन बोलने में सावधानी बरतें। रोमांस रोमांचक होगा, इसलिए उससे संपर्क करें जिससे आप प्रेम करते हैं और दिन का भरपूर लुत्फ लें। कुछ लोगों को व्यापारिक और शैक्षिक लाभ मिलेगा। अपने किस मित्र के साथ आज समय बिता सकते हैं, लेकिन इस दौरान आप शराब का सेवन करने से बचना चाहिए, नहीं तो समय की बर्बादी हो सकती है। आपको महसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत खूबसूरत है। रोजमर्रा की गतिविधियों में गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतने की आवश्यकता है। जिन लोगों की अब तक तनख्वाह नहीं आई है, आज वो पैसों के लिए बहुत परेशान रह सकते हैं और अपने किसी दोस्त से उधार मांग सकते हैं। जिन्हें आप चाहते हैं, उनके साथ उपहारों का लेन देन करने के लिए अच्छा दिन है। आज आप अपने किसी वादे को पूरा नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपका प्रेमी आपसे नाराज हो जाएगा। काम की अधिकता के बावजूद भी आज कार्यक्षेत्र में आप में ऊर्जा देखी जा सकती है। आज आप दिए गए काम को तय वक्त से पहले ही पूरा कर सकते हैं। घर के कामों को पूरा करने के बाद इस राशि की गृहिणियां आज के दिन फुर्सत में टीवी या मोबाइल पर कोई मूवी देख सकती है। मुमकिन है कि महरी या काम वाली बाई की तरफ से कोई परेशानी खड़ी हो, जिससे आपके व आपके जीवनसाथी को तनाव संभव है। आज के मनोरंजन में बाहर की गतिविधियों और खेलकूद को शामिल किया जाना चाहिए। आज आपको अपना धन खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि घर का कोई बड़ा आज आपको धन दे सकता है। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचय बढ़ाने के लिए सामाजिक गतिविधियां अच्छा मौना साबित होंगी। अगर आपको लगता है कि आपका लवमेट आपकी बातों को समझ नहीं पाता तो आज उनके साथ वक्त बिताए और अपनी बातों को स्पष्टता के साथ उनके सामने रखें। नए ग्राहकों से बात करने के लिए बेहतरीन दिन है। कर्मकांड, हवन, पूजापाठ आदि का आयोजन घर में होगा। वैवाहिक जीवन का आनंद लेने के पर्याप्त मौके हैं आज आपके पास। आपका विनम्र स्वभाव सराहा जाएगा। कई लोग आपकी नासी तारीफ कर सकते हैं। आप अच्छा पैसा बना सकते हैं, बशर्ते आप पारंपरिक तौर पर निवेश करें। बच्चे भले ही आपका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हों, लेकिन साथ ही खुशियों की वजह भी साबित होते हैं। अपने प्रिय के साथ सैर सपाटे पर जाते समय जिंदगी को पूरी शिद्दत से जिए। आज आपकी कलात्मक और रचनात्मक क्षमता को काफी सराहना मिलेगी और इसके चलते अचानक लाभ मिलने की संभावना भी है।
दूसरों को यह बताने के लिए ज्यादा उतावले न हो कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं। आप अपने जीवन की कुछ यादगार शामों में से एक आज अपने जीवन साथी के साथ बिता सकते हैं। अपनी खुशियों को दूसरों के साथ साझा करना आपकी सेहत को भी बेहतर करेगा, लेकिन ख्याल रखें कि इसे नज़रअंदाज करना बाद में भारी पड़ सकता है। जेवर और एंटीक में निवेश फायदेमंद रहेगा और समृद्धि लेकर आएगा। वैवाहिक बंधन में बंधने के लिए अच्छा समय है। प्यार की ताकत आपको प्यार करने की वजह देती है। आप अपने मातहतों से नाखुश हो सकते हैं क्योंकि वे उम्मीद के मुताबिक काम नहीं कर रहे हैं। आज आप अपने जीवन साथी को सरप्राइज दे सकते हैं। अपने सारे कामों को छोड़कर आज आप उनके साथ वक्त बिता सकते हैं। थोड़ी सी कोशिश करें तो यह दिन आपके वैवाहिक जीवन के सबसे विशेष दिनों में से एक हो सकता है। मानसिक शांति के लिए किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता करें। आज आपके माता-पिता में से कोई आपको धन की बचत करने को लेकर लेक्चर दे सकता है। आपको उनकी बातों को बहुत गौर से सुनने की जरूरत है, नहीं तो आने वाले समय में परेशानी आपको ही उठानी पड़ेगी। अगर आप हर किसी की मांग पूरी करने की कोशिश करेंगे तो सिर नाकामी आपके हाथ लगेगी। आपकी आकर्षक छवि मनचाहा परिणाम देगी। लंबित परियोजनाएं पूरी होने की दिशा में बढ़ेंगी। उन चीजों को दोहराना जिनका अब आपके जीवन में कोई महत्व नहीं है, आपके लिए ठीक नहीं है। ऐसा करके आप अपना वक्त ही बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं। आपका जीवनसाथी बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी भुला नहीं पाएंगे। आपका ऊर्जा स्तर ऊंचा रहेगा। अगर आप लोन लेने वाले थे और काफी दिनों से इस काम में लगे थे तो आज के दिन आपको लोन मिल सकता है। अगर आप दफ्तर में अतिरिक्त समय लगाएंगे तो आपकी घरेलू जिंदगी पर नकारात्मक असर पड़ सकता है। सैर सपाटे पर जाने का कार्यक्रम बन सकता है जो आपकी ऊर्जा और उत्साह को तरोताजा कर देगा। नई साझेदारी आज के दिन फलदायी रहेगी। दिन की शुरुआत भले ही थोड़ी थकाऊ रहे, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे फल मिलने लगेंगे। दिन के अंत में आपको अपने लिए समय मिल पाएगा और आप किसी करीबी से मुलाकात करके इस समय का सदुपयोग कर सकते हैं। ऐसा लगता है कि आपके जीवनसाथी आज आपके ऊपर खास ध्यान देंगे। जिस तरह मिर्च खाने को लजीज बनाती है, उसी तरह थोड़ा सा दुख भी जीवन में जरूरी है और तभी सुख की असली कीमत पता लगती है।
आप घूमने फिरने और पैसे खर्च करने के मूड में होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। जो लोग आपके करीब है, वे आपका गलत फायदा उठा सकते हैं। गलतफहमी या कोई गलत संदेश आपका गर्मजोशी भरा दिन ठंडा कर सकता है। पैसे बनाने के उन नए विचारों का उपयोग करें जो आज आपके जेहन में आए। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। जीवनसाथी की वजह से आपको अनमने रंग से बाहर जाना पड़ सकता है, जो बाद में आपकी झल्लाहट की वजह बनेगा। दांत का दर्द या पेट की तकलीफ आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकती है। तुरंत आराम पाने के लिए अच्छे चिकित्सक की सलाह लेने में कोताही न बरतें। निवेश के लिए अच्छा दिन है, लेकिन उचित सलाह से ही निवेश करें। आपके जीवनसाथी की सेहत तनाव और चिंता का कारण बन सकती है। किसी तीसरे इंसान का दखल आपके और आपके प्रिय के बीच गतिरोध पैदा करेगा। दिन की शुरुआत से अंत तक आप खुद को ऊर्जा से लबरेज महसूस करेंगे। आज ऐसे बर्ताव करें जैसे कि आप सुपरस्टार है, लेकिन सिरी उन चीजों की ही प्रशंसा करें जो उसके काबिल है। आपका जीवनसाथी रोजाना की जरूरतों को पूरा करने से अपने हाथ पीछे खींच सकता है, जिसके चलते आपका मन उदास होने की संभावना है।